गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? आई होप आप सभी लोग बहुत अच्छे से होंगे। आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में और आप सभी मित्र मेरे मस्त और स्वस्थ होंगे इसी उम्मीद और आशा के साथ में आज की वीडियो की शुरुआत कर रही हूँ फ्रेंड्स। अभी मैं अपने टेरेस पे आई हूँ, सुबह के दस बजे हैं और यहाँ पर जो है एक हफ्ता के करीबन हो चुका है फ्रेंड्स और बहुत अधिक बारिश हो रही थी जिससे हम garden में भी कुछ काम नहीं कर पा रहे थे। और आज मैं आपसे शेयर करूँगी अपने garden के वो प्लांट जो कि मैंने आधा लीटर की बोतल में फ्रेंड्स लगाए हुए हैं। बहुत छोटी बोतलें होंगी वो, आधा लीटर से भी कुछ कम होंगी और कुछ आधा लीटर की बोतलें हैं जिनमें प्लांट्स लगाए हैं। और कौन कौन से प्लांट लगाए हैं, अगर ऐसी ही छोटी छोटी बोतलों में आप लगाना चाहते हैं तो कौन से प्लांट्स आप लगा सकते हैं जो कि बहुत ही आसानी से ग्रो कर जाएँगे दोस्तों। तो ये देखिए, ये सारे ही देखिए छोटी सी आधा लीटर की बोतल है, आप देख सकते हैं। ये देखिए बहुत छोटी सी आधा लीटर की बोतल जिसमें मेरा ये जेट प्लांट लगा हुआ है जो कि बहुत अच्छे से ग्रो कर रहा है। आप इसकी लेंथ देख सकते हैं, ये देखिए, और बहुत ही आराम से ये प्लांट मेरा चल रहा है। और जेट प्लांट जो है कटिंग से बहुत ही आसानी से लग भी जाता है, वास्तु के हिसाब से भी ये एक लकड़ी प्लांट है, तो इसको आप ज़रूर अपने garden में लगाएं और इस तरह छोटी छोटी बोतलों में लगाएं फ्रेंड्स, जिनको लगाना बहुत ही आसान है और ये जगह भी बिल्कुल नहीं लेते हैं। कहीं भी आप इनको आराम से रख सकते हैं, चाहे छोटी छोटी बालकनियाँ हो या हमारा terracegarden हो, कहीं पे भी आप इनको लगा लीजिए तो ये आराम से चलेंगे ये प्लांट हमारे। ये भी देखिए बहुत छोटी सी आधा लीटर की बोतल है फ्रेंड्स, और इसमें भी मैं देखिए आपको दिखा रही हूँ, ये देखिए ये लगा हुआ है प्लांट मेरा जेट प्लांट। ये देखिए बहुत छोटी सी बोतल आधा लीटर वाली, इसमें भी ये जेट प्लांट लगा हुआ है। आप जेट प्लांट की ग्रोथ देख सकते हैं कितनी खूबसूरत और कितनी अच्छी हो रही है। यहाँ पे सभी जो हैं ये मेरे ऐसे ही आधा लीटर की बोतल में लगे हुए हैं मेरे जेट प्लांट। ये भी देखिए ये आधा लीटर की बोतल है और ये देखिए आधा लीटर की बोतल, और इसमें ये देखिए ऐसे मैं आपको दिखाऊं आधा लीटर की बोतल का प्लांट मेरा जेट। ये देखिए कितना खूबसूरत, कितना ही प्यारा लग रहा है ये प्लांट। तो क्यों नहीं फ्रेंड्स इस तरीके की छोटी छोटी बोतलों का उपयोग हम करें अपने garden में और इनमें लगाएं प्लांट्स। अभी देखिए गर्मियाँ आ रही हैं तो ये कोला वगैरह की बोतल हमारे घर में बहुत अधिक आएंगी, तो इन कोला के वगैरह की बोतल को आप बिल्कुल भी ना फेंकें और इनमें इस तरीके से प्लांट ग्रो करें। और वो प्लांट आप ग्रो करें जो इजी टू ग्रो प्लांट हों, एक वेल्डन मिट्टी बना के और इनके नीचे जो है ड्रेनेज सिस्टम आप अच्छा सा बनाइए तो देखिए प्लांट्स बहुत अच्छे से ग्रो करेंगे आपके। और ये तीन से दो से तीन साल फ्रेंड्स आराम से चलती हैं ये बोतलें, इनको कुछ नहीं होता है। और ये देखिए ये तो बहुत ही छोटी सी बोतल है फ्रेंड्स, ये देखिए ये आधा लीटर की भी बोतल नहीं है। ये देखिए कितनी छोटी है, कितनी क्यूट लग रही है ये बोतल, आप देख सकते हैं। इसमें भी ये प्लांट मेरा बहुत अच्छे से चल रहा है, ये देख सकते हैं। इसको मैंने थोड़ा सा इस तरीके से पेंट किया और ये देखिए बहुत अच्छे से चल रहा है ये प्लांट मेरा। यहाँ पे मेरे पास ऐसे बहुत सारा कलेक्शन आपको देखने को मिलेगा फ्रेंड्स। ये भी देखिए ये भी आधा लीटर की बोतल है जिसमें मेरा ये जेट प्लांट लगा हुआ है जो कि बहुत अच्छे से चल रहा है।
यहाँ पर भी देखिए फ्रेंड्स, ये भी बहुत छोटी सी बोतल है। ये देखिए आप, ये इसमें ये देखिए, ये भी जेट प्लांट है और ये बहुत छोटी बोतल और इसमें लगा हुआ है जेट प्लांट, ये देख सकते हैं, ये भी बहुत अच्छे से चल रहा है। तो फ्रेंड्स, ये प्लांट आप ज़रूर इन छोटी छोटी बोतलों में लगाएँ, बहुत आराम से चलेगा। और ये देखिए, ये भी एक छोटी सी बोतल है और इसमें ये मेरा अगेव का प्लांट लगा हुआ है और बहुत अच्छे से ये प्लांट भी मेरा चल रहा है, अगेव का प्लांट। तो ये भी आप लगा सकते हैं छोटी छोटी बोतलों में। और भी मैं आपको कुछ प्लांट्स अपने दिखाऊं garden के। ये देखिए फ्रेंड्स, अभी मैंने जो है कुछ समय पहले ही जो है आधा लीटर की बोतल में ही ये देखिए रेन लिली के बल्ब लगाए हैं। देखिए दोस्तों, ये आधा लीटर की बोतल है और इसमें ये देखिए रेन लिली का बल्ब लगे हैं, ये देख सकते हैं। और ये देखिए, ये भी आधा लीटर से भी छोटी सी बोतल है बहुत ही। ये देखिए, इसमें भी इन रेन लिली के बल्ब लगाए हैं और जो कि ग्रो भी कर रहे हैं, ये देख सकते हैं। ये भी आधा लीटर की बोतल है। और इस तरह मेरे garden में तो आपको आधा लीटर की, एक लीटर की, दो लीटर की बहुत सारी बोतलें मिलेंगी, लेकिन अभी मैं जो आपसे शेयर कर रही हूँ वो सिर्फ आधा लीटर की बोतलें हैं फ्रेंड्स, जो कि आराम से चल रहे हैं उनमें प्लांट्स। ये देखिए, दो लीटर की बोतल में रेन लिली के फ्लावर भी खिलने लगे हैं, बर्ड्स आ चुकी हैं। और आपको और भी दिखाती हूँ कुछ मैं आधा लीटर की बोतल में लगे हुए मेरे प्लांट्स। ये देखिए फ्रेंड्स, ये भी आधा लीटर की बोतल है, ये देखिए, और इसमें ये ड्रेसिना का प्लांट मेरा लगा हुआ है। और मैं आपको दिखाऊं, ये देखिए फ्रेंड्स, ये ये भी छोटी सी बोतल में ये देखिए जेट प्लांट लगा हुआ है, जो कि बहुत अच्छे से चल रहा है ये मेरा प्लांट। और ये देखिए, ये भी आधा लीटर की बोतल है फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं। और इसमें मैंने लगाया है ये बेबी सनरोज का प्लांट, जो कि बहुत अच्छे से चल रहा है। इनमें गर्मियों में बहुत अच्छे फ्लावर आते हैं। और ये ये आधा लीटर से भी छोटी बोतल है। देखिए दोस्तों, ये आधा लीटर से भी छोटी बोतल है और इसमें मैंने दो प्लांट लगाए हैं, एक पर्सलिन और ये रियू का प्लांट। तो फ्रेंड्स, ऐसे मेरे पास जो है बहुत सारे आइटम होती हैं जिनको मैं फेंकती नहीं हूँ और इनमें प्लांट ग्रो करती हूँ और सभी प्लांट बहुत अच्छे से चलते भी हैं। तो इस प्रकार आप भी फ्रेंड्स बहुत छोटी छोटी बोतलों को बिल्कुल भी ना फेंकें, उनमें प्लांट आराम से ग्रो कर सकते हैं। और ये देखिए, ये भी छोटी छोटी बोतलें हैं। इस तरीके से एक छोटा सा टावर मैंने बना दिया, ये देखिए। और इसमें मैंने ये देखिए मॉस रोज़ लगाए हैं, ये देखिए। और बहुत छोटी छोटी बोतलें हैं ये सारी, ये देखिए, ये देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए। तो फ्रेंड्स, आप भी जो है इन छोटी छोटी बोतलों में प्लांट ग्रो कर सकते हैं। यहाँ पर भी मैं कुछ प्लांट आपको दिखाऊं, देखिए ये बहुत ही छोटी बोतल है और इसमें मैंने ये कटिंग लगाई है फ्रेंड्स अभी। ये देखिए यू फोर मलिया की कटिंग लगाई है और इतनी सी छोटी आधी आधी जो बॉटल होती है उसको भी कट किया हुआ है और उसमें ये प्लांट ग्रो कर रही हूँ। ये देखिए, ये मैंने लगाया है छोटी सी बोतल में, ये देखिए, ये कटिंग लगाई थी मैंने बास्केट प्लांट की, जो कि बहुत आराम से चल रही है। उसी प्रकार ये देखिए फ्रेंड, ये भी बहुत छोटी सी बोतल है और इसमें मैंने ये देखिए रियो का प्लांट लगाया है। तो ऐसी बहुत सारी आइटम आपको मेरे garden में दिखती है फ्रेंड्स, जो कि wastematerial होती है। तो प्लीज़ अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। बाय फ्रेंड्स, फिर मिलती हूँ एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। Happy gardening.